एक लाइन के रूप में, चर्चा के रूप में पूरा विस्तार कर देंगे। हमने जहाँ पर आपको बताया था रूस ने चैन, चेरनोबिल पर कब्जा किया, तो ये क्या घटना थी, तो ये आपको पता ही है कि रूस के द्वारा जब यहाँ पर सेना ने यूक्रेन के चेरनोबिल न्यूक्लियर प्लांट पर यहाँ पर कब्जा कर लिया है। इसकी पुष्टि जो है यूक्रेन के राष्ट्रपति सलाहकार मिखाइलो पेंडोक्लिया की द्वारा यहाँ पर राष्ट्रपति ने कहा है कि यह कहना संभव नहीं है कि रूस की सेना के हमले के बाद न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है वो सुरक्षित है और रूस का दावा है कि उसने यूक्रेन के सत्तर सैन्य ठिकाने पर ध्वस्त कर दिए हैं और पचास सैन्य, पचास सैनिकों को मार गिराया है। इसके बाद आपको बता दें कि ये यूक्रेन की राजधानी कीवी से 108 किलोमीटर दूर थे। ये उस समय की घटना जब हमने आपको इस सप्ताह के अंदर पढ़ाया था तब की बात है। और ये अब तो क्या है कि कीवी पर पूरा यहाँ पर अपने अंदर ले चुका है। अगली घटना की तरफ चलते हैं तो अगली घटना है क्या असर पड़ रहा है यूरोपीय यूनियन, you, Europe और यूक्रेन की युद्ध पर भारत का क्या प्रभाव पड़ता है। तो भारत में अगर यहाँ पर देखा जाए तो आपको बता दिया था कि रूस के अंदर यूक्रेन का हमला बोल दिया है, जिससे 48 घंटे में बहुत तेजी से पूरी दुनिया में घटनाक्रम में बदलाव आया है। और 25 फरवरी 2022 को सुबह यूक्रेन पर कई इलाकों में यहाँ पर हमला बोल दिया गया था और भारत का भारत का रूस और यूक्रेन दोनों के साथ व्यापारिक जो है रिश्ता है। साथ ही साथ भारत काफ़ी नागरिक इन दोनों देशों में क्या है रहते हैं। यूक्रेन के ज़्यादातर लोग भारत से पढ़ने जाते हैं, जो यूक्रेन में जो लोग ज़्यादातर जाते हैं वो पढ़ने के लिए गए हैं। वहीं रूस के कई भारतीय पढ़ाई के साथ साथ नौकरी के लिए भी जाते हैं। इनमें से लगभग पाँच पाँच हज़ार छात्र जो हैं वहीं लगभग पचास हज़ार बिजनेसमैन हैं और सॉरी पाँच सौ बिजनेसमैन हैं। ये बिजनेसमैन चाय, कॉफ़ी, चावल और मसालों के व्यापार से जुड़े हुए हैं। तो व्यापारिक दृष्टि से भी भारत को बहुत यहाँ पर नुकसान का सामना करना पड़ रहा है, जो हम दर बदर आपको जो वीडियोस चल रही हैं उनके माध्यम से बताने का प्रयास कर रहे हैं। नाटो क्या है और नाटो में कितने देश हैं, यह हमने आपको पढ़ाया ही था, पूरे सप्ताह में चला है, तो इसको एक बार सनसनी नज़र से देख लेते हैं। नाटो का सैन्य संगठन है जो कि उन्नीस सौ उनपचास के अंदर अमेरिका, कनाडा, यूके और फ्रांस सहित बारह देशों के बारह देशों द्वारा बनाया गया था। इसका पूरा नाम नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है। यह उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन हिंदी में इसे कहा गया है। नाटो के यहाँ पर सदस्य जो हैं देशों में दो अमेरिकी सदस्य हैं, बाकी सत्ताईस यूरोपीय यूनियन के देश हैं। उसके अंदर एक यूरेनेश यूनेशियम यूनेशियन देश है शामिल है, जो नाटो की स्थापना के समय मुख्य उद्देश्य यहाँ पर जो था उनका वो पश्चिमी यूरोप में सोवियत संघ के समाज साम्यवाद जो है विचारधारा उसको रोकना था। नाटो का उद्देश्य चार अप्रैल दो उन्नीस सौ उनपचास को यहाँ पर हस्तांतरित उत्तरी अटलांटिक संधि को लागू करता है। ये यहाँ पर नाटो के बारे में। यूक्रेन के खिलाफ सैन्य रूप से अभियान की घोषणा जो हो चुकी थी उसका पूरा चर्चा अब मीडिया रिपोर्ट के अनुसार राष्ट्रवाद राष्ट्रीय व्लादिमीर पुतिन जो राष्ट्रपति हैं उन्होंने पूर्वी यूक्रेन के अलगाववादी के कब्जे वाले डोमेन डो, डोनास डोनबास की रक्षा के हेतु सैन्य कार्रवाई मिलिट्री ऑपरेशन को घोषणा कर दी है। रिपोर्ट के अनुसार पुतिन ने ये अपने बयान में यह भी कहा है कि यूक्रेन का युद्ध को अब और ज़्यादा टाला नहीं जा सकता। इसके बाद में रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन द्वारा विरुद्ध रूस के ऑपरेशन में हस्ताक्षर हस्तक्षेप करने वाली के खिलाफ जवाबी कार्रवाई का संकल्प लिया गया है। यूएन ने इस घोषणा के बाद पुतिन के युद्ध रोकने की अपील की है। संयुक्त राष्ट्र ने यह कहा है कि रूस अपने सैन्य सैनिकों को हमला करने से रोके।
भारतीय महिला ऋचा घोष वनडे में सबसे तेज अर्धशतक बनाने वाली खिलाड़ी बनी है। भारतीय महिला ऋचा घोष वनडे में सबसे तेज अर्धशतक लगाने वाली खिलाड़ी बन चुकी है। भारतीय महिला टीम की विकेटकीपर बल्लेबाज ऋचा घोष एक महत्वपूर्ण रिकॉर्ड अपने नाम किया है। घोष अब भारत की तरफ़ से महिला क्रिकेट में सबसे तेज अर्धशतक बनाने वाली बल्लेबाज बन गई। मात्र 26 गेंदों में 26 गेंदों में अपनी 50 पूरी की है। आपको ये भी बता दिया जाए कि वेदा कृष्णमूर्ति का रिकॉर्ड तोड़ा है। उन्होंने 32 गेंदों में अर्धशतक लगाया था। भारतीय विकेटकीपर ऋचा घोष ने इस पारी के साथ सबसे तेज अर्धशतक 14 साल पुराना भारतीय रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। संजीव सन्याल बने प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार परिषद के पूर्णकालिक सदस्य। संजीव सान्याल जो है, भारत के प्रधानमंत्री मोदी सलाहकार परिषद के पूर्णकालिक सदस्य बनाए गए हैं। संजीव सान्याल प्रसिद्ध अर्थशास्त्री हैं, इतिहासकार हैं और वर्तमान वित्त मंत्रालय के प्रमुख आर्थिक सलाहकार के रूप में कार्यरत हैं। वे 1990 के दशक से वित्तीय बाजारों के साथ काम कर रहे हैं। संजीव सान्याल फरवरी 2017 में मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में वित्त मंत्रालय में शामिल हुए थे। इससे पहले ड्यूश बैंक में वैश्विक रणनीतिकार और प्रबंध निदेशक के रूप में कार्य कर रहे थे। नासा ने अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन को आधिकारिक तौर पर साल 2031 तक के बंद करने की घोषणा कर दी गई है। नासा ने अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन जो है आधिकारिक तौर पर 2031 तक बंद करने की घोषणा की है। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने साल 2031 में अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन को आधिकारिक तौर पर बंद करने की योजना बताई गई है। साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में दर्जनों परीक्षण के बाद स्टेशन को और ऊपरी कक्ष में ले जाया जाएगा। ऐसे में इसे लॉन्च करना, नीचे लाना और एक बहुत बड़ी उपलब्धि होगी, लेकिन इस खतरे में भी है। नासा की योजना खत्म करने की प्रक्रिया हेतु प्रशांत महासागर के बीच में पॉइंट निमो नामक एक स्थान पर इसे डुबोना है। इसे अंतरिक्ष यान के कब्रिस्तान के रूप में जाना जाता है। नासा ने इस साल 2030 तक स्टेशन को बनाए रखने के लिए प्रतिबद्धता जताई है।
भारतीय अर्थव्यवस्था की दर जो है 9.2 प्रतिशत से और आगे बढ़ रही है। जाने विस्तार से इस बारे में क्या है। भारतीय अर्थव्यवस्था की दर जो है 9.2 प्रतिशत से आगे बढ़ रही है विस्तार से। नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत ने ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन के एक कार्यक्रम में कहा है कि भारत आज अभूतपूर्व से आर्थिक विकास और तकनीकी बदलावों को देख रहा है। भारतीय अर्थव्यवस्था 9.2 प्रतिशत से वृद्धि कर रही है। आने वाले सालों में इसकी वृद्धि और रफ्तार बरकरार रहने की उम्मीद जताई जा रही है। अंतर्राष्ट्रीय मातृत्व दिवस क्या है? यह अंतर्राष्ट्रीय मातृत्व दिवस के लिए अंतर्राष्ट्रीय मातृत्व दिवस क्या है? अंतर्राष्ट्रीय मातृत्व दिवस में विश्व भर में 21 फरवरी को मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का मुख्य उद्देश्य विश्व भर में अपनी भाषा, संस्कृति, कल्चरल प्रति लोगों का रुझान पैदा करना है, जागरूकता फैलाना है और इसे अंतर्राष्ट्रीय मातृत्व दिवस मनाने का विचार बांग्लादेश से आया था। Dada Saheb Phalke international film festival awards 2022। Dada Saheb Phalke international film festival award 2022 Mumbai में 20 फरवरी 2022 को दादा साहब फाल्के इंटरनेशनल फेस्टिवल में अवार्ड की घोषणा की और दक्षिणी भारत के सुपरस्टार अल्लू अर्जुन को blast blockbuster hit the Pushpa the Rise को फ़िल्म ऑफ़ द ईयर चुना गया। आशा पारेख को फ़िल्म उद्योग में उत्कृष्ट उदार के सम्मानित किया गया। Thank you so much for the watching. Have a great day. जय हिंद, जय भारत।